Hello guys, welcome to another video. और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम miller indices के साथ कंटिन्यू करेंगे। हमने लास्ट वीडियो में miller indices देखा था कि कैसे निकालते हैं और फिर इंटरप्लेनर स्पेसिंग कैसे निकालते हैं। अभी पहले हम यार कुछ प्रॉपर्टीज देखेंगे miller indices की क्या होती हैं, जो मैंने लास्ट वीडियो में मिस आउट की हैं चीज़ें, क्योंकि मैंने सिर्फ लास्ट वीडियो में सिर्फ इंट्रोड्यूस किया है कि miller indices हम कैसे निकालते हैं और इंटरप्लेनर स्पेसिंग में वो कैसे यूज होता है। तो अभी यार वन बाय वन चीज़ें देखते हैं miller indices के बारे में। तो सबसे पहले है कि जो हम miller indices लेते हैं वो एक with in a unit cell होता है। इसका मतलब क्या है, सपोज करो यार ये हमारे पास एक यूनिट सेल है, तो अगर मैं ये वाला प्लेन कंसीडर कर रहा हूँ, ये मेरा सिंपल क्यूबिक है और मैं ये वाला प्लेन कंसीडर कर रहा हूँ, तो ये वन जीरो जीरो आएगा, राइट। ये हमने निकाला था लास्ट वीडियो में। तो अब ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये सेट ऑफ planes रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है, ये मैंने बताया था। अब कौन कौन से प्लेन इसमें इंक्लूड होंगे, जितने भी planes इसके पैरेलल में होंगे वो सारे इंक्लूडेड होंगे इसमें। सपोज करो अगर ये वाला एक यहाँ पर प्लेन है, मैं एक और यूनिट सेल ड्रॉ कर रहा हूँ साइड में, ये वाला प्लेन है हमारे पास, तो इसकी रिप्रेजेंटेशन भी इसी के अंदर इंक्लूड हो जाएगी, इस वाले के अंदर। लेकिन यार इसकी नेमिंग डायरेक्टली ये नहीं रहती है, ठीक है। अगर मैं कहूँ ये वाला प्लेन अगर हम इस पॉइंट से ऑब्जर्व कर रहे हैं तो इसका आएगा हाफ जीरो जीरो, ठीक है, लेकिन हम इसको इंटीजर वैल्यू में कन्वर्ट करके वन जीरो जीरो लिखते थे, राइट। तो जो यार हमारा जो miller indices है ना, ये अपने आप से एक यूनिट सेल के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। चीज़ समझ में आ रही है कि अगर हम इस प्लेन के कॉरस्पॉन्डिंग भी निकाल रहे हैं, जो हमारा आता है हाफ जीरो जीरो, उसको हम वन जीरो जीरो कंसिडर कर रहे हैं, मतलब ये सेम टाइप ऑफ प्लेन है, ठीक है, इसलिए वो वन जीरो जीरो से रिप्रेजेंट हो रहा है। लेकिन यहाँ पर हमारी एक इंफॉर्मेशन लॉस हो जाती है कि हम इसको भी वन जीरो जीरो प्लेन कह रहे हैं, लेकिन इसका जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक का ये टू ए होगा, राइट। और ये वाली इंफॉर्मेशन हमारी लॉस हो जाती है, तब हम हाफ जीरो जीरो को वन जीरो जीरो में कन्वर्ट कर देते हैं, क्योंकि यार जो हमारी miller indices की रिप्रेजेंटेशन है वो with in a unit cell होती है, ठीक है। ये नहीं है कि यार जो साइड वाला यूनिट सेल है उसकी भी वो हो, क्योंकि जो हमारे miller indices है बेसिकली यार एक सेट ऑफ planes को रिप्रेजेंट करता है, एक इंडिविजुअल प्लेन को रिप्रेजेंट नहीं करता है, ठीक है। तो दोनों चीज में डिफरेंस है। तो जो हाफ जीरो जीरो है वो भी वन जीरो जीरो से रिप्रेजेंट होगा, इतना क्लियर है, ठीक है। दूसरी चीज यार, जो हमारा ये प्लेन होता है ये सिर्फ यूनिट सेल के अंदर नहीं होता है, वैसे ये एक्सटेंड होता है, ठीक है। मतलब अगर ये वाला प्लेन है तो भाई ये एक्सटेंड हो रहा होगा, मतलब साइड में भी जा रहा होगा, पीछे भी जा रहा होगा, ऊपर भी जा रहा होगा, चीज समझ में आ रही है। मतलब ये प्लेन पूरा का पूरा एक्सटेंड होता है, साइडवेज में भी और ऊपर नीचे भी। इतना समझ में आया, ठीक है। तो हमने यहाँ पर ये दो चीजें डिस्कस की हैं, ठीक है। अभी तीसरी चीज यार कि सपोज करो हमारे पास ये वाला रेफरेंस पॉइंट है सेंटर में, जो मैंने अभी ग्रीन डॉट बनाई है, ठीक है, और हमें इस प्लेन के विद रिस्पेक्ट और हमें इस प्लेन का miller indices निकालने हैं। तो अब इसके लिए क्या होगा हमारे यार, देखो ये नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में, देखो हम पॉजिटिव तो इस साइड बोल रहे थे कि अगर मैं इस वाले पॉइंट से मेजर करूंगा तो ये वाला प्लेन आएगा वन जीरो जीरो, राइट, लेकिन ये वाला जो प्लेन आएगा ये नेगेटिव डायरेक्शन में है, तो अब ये कैसे रिप्रेजेंट होगा। तो यार इस केस के लिए हम बार लगाते हैं ऊपर, ये बार साइन जो है यार ये नेगेटिव साइन को शो करता है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वैसे, ठीक है, लेकिन इसकी करेक्ट रिप्रेजेंटेशन जो हम यूज करते हैं स्टैंडर्ड जो है वो ये है, ठीक है, वन बार जीरो जीरो, ओके, इतना क्लियर है हमें।
तो हमने अभी तक तीन चीज़ें डिस्कस कर ली हैं, ठीक है। अभी फोर्थ चीज़ क्या है कि यार अगर हमारे पास एक यूनिट सेल है, ठीक है, ये हमारे पास यूनिट सेल है और ये सिंपल क्यूबिक ही है, तो इसके अंदर यार सिर्फ हम वही प्लेन कंसिडर करेंगे miller indices के लिए जिससे एटम पास हो रहा हो। तो मैं यहाँ पर अगर एक प्लेन बनाऊंगा बीच में, अगर ऐसे प्लेन जा रहा है बीच से, तो इस प्लेन की यार कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि इस पर कोई भी एटम नहीं है हमारा, ठीक है। सिर्फ जो यहाँ पर ये है, ये वाला प्लेन है, ये सारे के सारे planes की वैल्यू है क्योंकि इन पर एटम्स हैं कॉर्नर पर, राइट। लेकिन यहाँ पर कोई भी एटम नहीं है तो इसकी कोई वैल्यू नहीं है, तो हम इसके miller indices नहीं लिखते, ठीक है। तो हम सिर्फ वही प्लेन डिफाइन करते हैं जिसके ऊपर एटम एग्जिस्ट करते हैं। वैसे चीज़ यार बताने के लिए थी नहीं, लेकिन ये मैं फिर भी बता रहा हूँ कि कन्फ्यूजन ना रहे, ओके, ठीक है। ये चीज़ कहीं भी मेंशन नहीं रहेगी और ना ये इंपॉर्टेंट है वैसे देखा जाए तो, लेकिन यार पता होना चाहिए कि हम प्लेन किसको बोलते हैं, जहाँ पर एटम होंगे उससे जो पास होगा प्लेन हम उसी के miller indices लिखते हैं, ठीक है, बेफालतू के planes की नहीं लिखते हैं, ओके। फिफ्थ पॉइंट कि यार हमारे पास देखो एक ये नोटेशन होती है, ये नोटेशन क्या कहती है हमें, मैं एक एग्जांपल से बताता हूँ। सपोज करो हमारे पास ये नोटेशन दी है, ठीक है, वन जीरो जीरो दी है, तो इसका मतलब ये है यार कि ये इसके अंदर ये वाला प्लेन इंक्लूडेड है, ये वाले planes इंक्लूडेड हैं और साथ में ये वाले planes भी इंक्लूडेड हैं। मतलब ये हमारा फैमिली ऑफ planes रिप्रेजेंट करता है। चीज़ समझ में आ रही है कि हमारा ये यूनिट सेल है और ये वाला हमारा ओरिजिन है, तो इसके अंदर ये वाला प्लेन भी इंक्लूडेड है, ये भी इंक्लूडेड है और जो फ्रंट वाला है ये भी इंक्लूडेड है। चीज़ समझ में आ रही है? तो ये हमारी एक फैमिली ऑफ planes है, करली ब्रैकेट से ये शो होती है, ठीक है, ओके। सिक्स पॉइंट क्या है कि miller indices में कभी भी हमारा इन्फिनिटी नहीं होगा, मतलब कि एच के या फिर एल में से कभी भी उनकी वैल्यू इन्फाइनाइट नहीं होगी, कि हमारे पास कोई भी कभी ऐसा नहीं आएगा, ठीक है। इसमें हमारा एक के इन्फिनिटी हो रहा है तो ये पॉसिबल नहीं है। अब यार एक सेवन चीज़ और है, मैं मतलब इससे रिलेटेड नहीं है लेकिन फिर भी तुम इसमें लिख सकते हो, ये वैसे मैंने पहले ही बताया था कि जो हमारे वेस इंडिसेस होते हैं वो रेसिप्रोकल होते हैं miller indices के, राइट। मतलब कि अगर हमारे पास miller indices हैं तो उससे हम वेस इंडिसेस निकाल सकते हैं, अगर वेस इंडिसेस हैं तो हम उससे miller indices निकाल सकते हैं, जस्ट हमें रेसिप्रोकल करना है। चीज़ समझ में आई, ठीक है। तो अब यार यहाँ से क्या है कि वेस इंडिसेस में हमारा इन्फिनिटी पॉसिबल होता है, ठीक है, इससे मैं ये कहना चाहता हूँ, और miller indices में हमारा इन्फिनाइट पॉसिबल नहीं होता है। miller indices में हमारे जीरो पॉसिबल होते हैं, लेकिन वेस इंडिसेस में हमारा जीरो पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। इतना क्लियर है, इतना क्लियर है, ठीक है। अब यार नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं हम। अब यार हमारे पास देखो, मैं एक बार यूनिट सेल बना रहा हूँ।
अब यार हम कुछ पॉइंट्स के हम miller indices नहीं लिखते हैं। सपोज करो हमारे पास ये ओरिजिन है और अगर हमारा ओरिजिन एक प्लेन पे लाई कर रहा हो तो हम उसके कोरस्पॉन्डिंग miller indices नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि अगर हम इसके कोरस्पॉन्डिंग miller indices लिखेंगे तो उस miller indices में हमारा इनफाइनाइट लाई करेगा और हमने अभी ऊपर डिस्कस किया कि इनफाइनाइट पॉसिबल नहीं है miller indices में। ओके, ठीक है, एक चीज़ ये थी हमारी। अभी यार एक, एक और चीज़ है, मैं यहाँ पर क्रिस्टल डायरेक्शन और इंट्रोड्यूस करना चाहता हूँ। इसका एक क्वेश्चन भी देख लेंगे हम, ठीक है। वैसे इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी यार पता होना चाहिए हमें। ओके, तो अगर सपोज करो मेरे पास ये यूनिट सेल है और ये हमारा प्लेन है, ठीक है, इसका है वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, और ये वाली हमारी डायरेक्शंस हैं एक्स वाई और जेड। तो जो क्रिस्टल डायरेक्शन होती है यार ये भी हमारे प्लेन के विद रिस्पेक्ट में डिफाइन होती है। अगर सपोज करो मैं इस प्लेन के लिए डिफाइन करूं जो मैंने अभी ये वन जीरो जीरो ड्रॉ किया है, तो जो हमारी क्रिस्टल डायरेक्शन होगी वो इसके नॉर्मल के पैरेलल होगी। इस प्लेन के जो हमारा नॉर्मल होगा उससे वो पैरेलल होगी। चीज़ समझ में आ रही है? तो हम ये कह सकते हैं कि हम जो हमारा ये वन जीरो जीरो है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, और ये हमारी क्रिस्टल डायरेक्शन की नोटेशन है। अब ऐसा क्यों लिख सकते हैं यार? क्योंकि देखो यार नॉर्मल और ये वाला जो हमारी क्रिस्टल डायरेक्शन है ये आपस में पैरेलल है, तो बेसिकली हमें यहाँ पर डायरेक्शन से मतलब है, राइट। अब दोनों की एक्स डायरेक्शन है, दोनों आई कैप में है, चीज़ समझ में आ रही है, दोनों एक्स डायरेक्शन के अलोंग है। तो वन जीरो जीरो हमारी ये एच के एल की नोटेशन है, miller indices की नोटेशन है, और ये वाली हमारी क्रिस्टल डायरेक्शन की नोटेशन है, जस्ट सिंपल है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि अगर हमें कोई भी वो दे रखी हो एच के एल की वैल्यू, तो हम उससे क्रिस्टल डायरेक्शन में जा सकते हैं, सिंपल ऐसे, ठीक है। अभी इसके ऊपर यार मैं एक क्वेश्चन भी डिस्कस करूंगा, अभी कर लेते हैं साथ के साथ ही, ठीक है। मतलब किस टाइप का क्वेश्चन आएगा वो डिस्कस कर लेते हैं। ओके, तो सपोज करो यार हमारे पास कोई भी दो प्लेन दे रखे हैं, ठीक है, मतलब ये है एच, एच वन है, के वन है, एल वन है, और दूसरा प्लेन है हमारे पास H two, K two, L two. अभी हमें इस क्वेश्चन में इन दोनों planes के बीच में एंगल निकालना है, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, इन दोनों की हम क्रिस्टल डायरेक्शन देख लेंगे, ठीक है, और उससे हमें वेक्टर पता चल जाएगा बेसिकली, ठीक है। हम क्रिस्टल डायरेक्शन को वेक्टर कह सकते हैं कि वो वेक्टर है, राइट, तो वो हमें पता चल जाएगा। तो अभी देखो हमारे पास एक ये प्लेन है, सपोज करो इसका ये है, और दूसरा प्लेन मेरे पास ये है, सपोज करो इसका ये है, ठीक है, नॉर्मल। तो हमारे, हमें ये थीटा निकालना है बेसिकली, ठीक है। तो अभी हमें क्रिस्टल डायरेक्शन से इन नॉर्मल के पैरेलल में एक वेक्टर पता चल जाएगा, और अगर वो पैरेलल हैं तो वो भी दोनों थीटा एंगल ही फॉर्म कर रहे होंगे, राइट। तो जस्ट हम वो एंगल निकाल लेंगे और सॉल्व कर लेंगे। अब दो वेक्टर्स के बीच में यार हम कैसे निकालते हैं एंगल, सपोज करो हमारे पास ये दो वेक्टर गिवन है और इनके बीच में थीटा एंगल है, तो हम कैसे निकालते हैं? तो हम यार इस केस में अगर ये मेरे पास ए वन वेक्टर है, ये मेरे पास ए टू वेक्टर है, तो इसके बीच में हम थीटा एंगल कैसे निकालते हैं?
डॉट प्रोडक्ट से, राइट। ए वन ए टू कर देंगे हम यहाँ से, और फिर यहाँ पर ए वन का मैग्नीट्यूड, ए टू का मैग्नीट्यूड, कोस थीटा, और हम यहाँ से थीटा निकाल लेंगे, राइट। ठीक है, तो ऐसे ही हम इसमें यूज करेंगे। तो इसके, तो जो हमारा फर्स्ट प्लेन है इसके कोरस्पॉन्डिंग डायरेक्शंस क्या हो जाएंगी हमारी, H one K one L one, और इसके कोरस्पॉन्डिंग हो जाएंगी H two K two L two. तो बेसिकली ये हमारे दो वेक्टर्स हैं, ठीक है, ये तुम्हारे वेक्टर्स हैं क्योंकि ये डायरेक्शन रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ओके, तो अब हमें जस्ट एंगल निकालना है और हमें ये पता है कि वेक्टर्स के बीच में एंगल कैसे निकालते हैं, तो जस्ट हम सोल्व कर लेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ से मैं ये कह सकता हूँ कि कोस थीटा जो आएगा वो आ जाएगा A one vector dot A two vector divided by A one का मैग्नीट्यूड ए टू का मैग्नीट्यूड, राइट। ठीक है, तो ऐसे ही हमारे पास इन planes के लिए आ जाएगा cos theta is equal to H one H two plus K one K two plus L one L two. ये हमने डॉट प्रोडक्ट किए दोनों planes के वेक्टर्स की, राइट। ठीक है, डिवाइडेड बाय, अब दोनों के वेक्टर्स का हमें मैग्नीट्यूड लेना है, ठीक है, तो वो हो जाएगा H one square plus K one square plus L one square under root, और ऐसे ही दूसरे वेक्टर का H two square plus K two square plus L two square. तो ये हमारे पास आ जाएगा एक रिलेशन, ठीक है। तो यहाँ से हम थीटा निकाल सकते हैं। अगर हमें दो planes गिवन है और उनके बीच में हमें एंगल निकालना है तो हम इस फॉर्मूला का यूज करके हम निकाल सकते हैं, ठीक है, इजी था। ओके, तो अब यार नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं हम। इस पार्ट के लिए सिर्फ इतना ही था, और नेक्स्ट पार्ट में मैं डिस्कस करूंगा कि कैसे हम FCC और BCC के miller indices लिखते हैं planes के कोरस्पॉन्डिंग, ठीक है। तो हमारे पास यार ये ये फिगर है थोड़ा समझने के लिए। ये फर्स्ट लाइन में जो हमारा प्रिमिटिव क्यूबिक लैटिस दिया है, मतलब कि हमें यहाँ पर ये सिंपल क्यूबिक दिया हुआ है, ठीक है। तो उसमें वन जीरो जीरो planes हैं, वन वन जीरो planes हैं और वन वन प्लेन है, ये हमने पहले डिस्कस किया था, ठीक है। तो अब FCC और BCC में क्या हो रहा है कि उसमें नए टाइप्स के प्लेन फॉर्म हो रहे हैं, अब हम वो देखेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखते हैं कि क्या अलग हो रहा है इनमें। तो पहले हम FCC की बात करते हैं। तो हमें FCC में पता है कि हमारे पास फेस सेंटर पे एक एक्स्ट्रा एटम आ जाता है, और मैंने अभी ऊपर डिस्कस किया कि हम उन planes को कंसिडर करते हैं जहां से एटम पास हो रहा हो। तो यार अब एक यूनिट सेल में अब एक्स्ट्रा एटम्स आ गए हैं तो वहां से भी एक हमारा प्लेन जा रहा होगा, राइट। तो हमें वो प्लेन भी कंसिडर करना पड़ेगा, क्योंकि यार अगर हम एक डायरेक्शन की बात करते हैं, सपोज करो मैं एक एक्स डायरेक्शन की बात कर रहा हूँ, तो इस डायरेक्शन में जितने भी हमें हमारे प्लेन होंगे हमें उन सबको इंक्लूड करना पड़ेगा, ठीक है। तो वही चीज़ है, अगर हम सिंपल क्यूबिक की बात करें तो सिर्फ जो साइड होती है यार वही planes होते हैं, उसमें सेंटर में कोई भी नहीं होता है, क्योंकि बीच में कोई भी एटम नहीं होता है। सिंपल क्यूबिक में सिर्फ कॉर्नर्स पर एटम होते हैं, राइट। लेकिन FCC में फेस के सेंटर पे भी एटम होता है, ठीक है। उसकी वजह से यार देखो ये वाला एटम एक्स्ट्रा आ रहा है यहाँ पर, ये वाला एटम, और ऐसे नीचे ये वाला एटम एक्स्ट्रा आ रहा है, ठीक है। ये वाला प्लेन हमारा ये है और ये वाला हमारा ये है, ठीक है, चीज़ समझ में आ रही है? तो जो सेकंड नंबर पे हमारा जो प्लेन है यहाँ पर शो हो रहा है, ये एक्स्ट्रा प्लेन आ रहा है बीच में, राइट। तो अब ये इसलिए आ रहा है कि हमारे जो ऊपर और नीचे एक हमारा फेस सेंटर पे एक एटम है, ठीक है, उसकी वजह से आ रहा है, ठीक है। और ऐसे ही नेक्स्ट वाले यूनिट सेल में आ रहा है, ये वाला ये वाला प्लेन है और फिर ये वाला एक्स्ट्रा आ रहा है, ठीक है, चीज़ समझ में आ गई, ओके। तो अभी हमें यार इसके कोरस्पॉन्डिंग miller indices निकालने पड़ेंगे, ठीक है। तो अगर हम एक ओरिजिन कंसिडर कर रहे हैं, अगर मैं दोबारा से फिगर बना लेता हूँ, तो अगर मैं FCC लैटिस बनाऊँ, ये हमारे पास FCC लैटिस है, यहाँ पर सेंटर में एटम्स हैं, राइट, ठीक है, एक यहाँ पर। तो अभी एक हमारे पास ये वाला प्लेन एक्स्ट्रा होगा जो इन एटम से पास हो रहा होगा। देखो कौन कौन से एटम से पास हो रहा है, ध्यान से देखो, ठीक है। एक यहाँ पर इस बैक वाले से पास होगा, एक जो ऊपर के सेंटर पे उससे पास होगा, एक जो फ्रंट के सेंटर पे उससे पास होगा, एक जो इससे सेंटर में है बॉटम वाले के उससे पास होगा, ठीक है। तो ये वाला प्लेन है इन चार एटम से पास हो रहा है, ओके। तो ये हमारा प्लेन एक्स्ट्रा है। अब ये वाला डिस्टेंस हमारा ए है, ठीक है, क्योंकि हमने क्यूबिक सेल तो ड्रॉ किया है, ओके। और अब हमें miller indices निकालने हैं इसके, तो हम ये वाला ओरिजिन कंसिडर कर लेते हैं, ठीक है, ये हमने ओरिजिन कंसिडर कर लिया। अब हम निकालेंगे miller indices. तो इंटरसेप्ट देख लो यार इसके, अगर ये एक्स डायरेक्शन है, ये वाली वाई डायरेक्शन है, ये वाली जी डायरेक्शन है, तो इंटरसेप्ट क्या है हमारा इसमें, ए बाई टू है हमारा, वाई पे इंटरसेप्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है, जेड पे भी इंटरसेप्ट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इनफाइनाइट इनफाइनाइट हो गया है, ठीक है। अब हम इसको ए से डिवाइड करेंगे, ए से डिवाइड करने पे क्या आ जाएगा, हाफ इनफाइनाइट इनफाइनाइट। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, इसका रेसिप्रोकल लेना होता है। रेसिप्रोकल लेके क्या हो जाएगा, टू जीरो जीरो। तो ये हमारा प्लेन आ गया, चीज समझ में आई। टू जीरो जीरो हमारा ये प्लेन है। तो जो हमारा ये वाला प्लेन आ रहा है बीच में, इसकी नोटेशन है टू जीरो जीरो। चीज समझ में आ रही है। और जबकि हम पहले इस वाले की बात कर रहे थे तो ये वन जीरो जीरो था, ठीक है। अब यार इसको हम वन जीरो जीरो से क्यों रिप्रेजेंट नहीं कर सकते वो देख लेते हैं, क्योंकि यार देखो अगर हम वन जीरो जीरो से रिप्रेजेंट करते हैं तो उसके कोरस्पॉन्डिंग जो हम इंटरप्लेनर स्पेसिंग निकालेंगे वो हमारी आएगी ए, राइट। वो यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की आ जाएगी जो मैंने पहले शो की थी, ये वाली, ये वाली हमारी ए आ जाएगी, ठीक है। लेकिन हमारी अब इंटरप्लेनर स्पेसिंग जो है वो ये है, ठीक है, जो कि है ए बाई टू। तो टू जीरो जीरो के कोरस्पॉन्डिंग तो हम इंटरप्लेनर स्पेसिंग निकालेंगे तो वो ए बाई टू ही आएगी। निकाल के दिखाऊं क्या होता है हमारा इंटरप्लेनर स्पेसिंग का फॉर्मूला क्यूबिक के लिए, A divided by H square plus K square plus L square, right. अब यहाँ पर पुट कर दो एच के एल की वैल्यू क्या है हमारी टू जीरो जीरो आई है, तो ये आ जाएगा four plus zero plus zero under root, ठीक है। तो यहाँ पर ए बाई टू आ गया। लेकिन अगर तुम यही चीज इस प्लेन के लिए निकालते वन जीरो जीरो के कोरस्पॉन्डिंग निकालते तो ये आती ए, राइट। तो यहाँ पर हमारी ये इंफॉर्मेशन लॉस हो जाती, ठीक है, मतलब इस प्लेन की इंफॉर्मेशन हमारी लॉस हो जाती। इस वजह से हमें इस प्लेन के कोरस्पॉन्डिंग miller indices निकालने ज़रूरी हैं और FCC में हम 200 से रिप्रेजेंट करेंगे planes को और इसी वजह से यहाँ पर ये 200 मेंशन है। ये समझ में आई? ओके। अब ऐसे ही यार दूसरे टाइप की planes की बात करते हैं। अभी देखो यहाँ पर इधर देखो मैं ऊपर इस सिंपल क्यूबिक में ड्रॉ कर रहा हूँ एक्स्ट्रा एटम जो FCC में बन रहा है, क्योंकि तुम्हें सिंपल क्यूबिक का तो क्लियर है, राइट। तो सिंपल क्यूबिक में क्या होगा यार, एक एटम यहाँ पर लाई कर रहा होगा, ठीक है, और एक एटम ऐसे इस फ्रंट फेस पे लाई कर रहा होगा। तो ए, ए, एक प्लेन हम इनसे पास आउट करा रहे हैं इन दोनों पॉइंट से, ठीक है। जो ये वाला प्लेन आया है वो इन दोनों से हो रहा है, देखो ये वाला प्लेन, ठीक है, तुम्हें दिखेगा कि इन दोनों से ही पास आउट हो रहा है। चीज़ क्लियर है? तो ये चीज़ है, ये ऐसे होगा, ये यहाँ से ऐसे ड्रॉ होगा, ये ऐसे ड्रॉ होगा और ये ऐसे, ठीक है। चीज़ समझ में आई? तो हमारा ये वाला प्लेन एक्स्ट्रा आ गया। ऐसे ही अगर हम बात करें वन वन की भी, तो हमारा ये वाला प्लेन एक्स्ट्रा आ गया, ठीक है। और ऐसे यार हमारा BCC में होगा, BCC में क्या होगा, हमारे एक बॉडी सेंटर पे एक एक्स्ट्रा एटम होगा, ठीक है, उसकी वजह से ये वाला एक्स्ट्रा एटम हमारा, तो उसकी वजह से ये वाला प्लेन आ गया, ठीक है, इतना क्लियर है। अभी नेक्स्ट टाइप वन वन जीरो के में कोई भी एक्स्ट्रा प्लेन नहीं आएगा हमारा, क्योंकि इस केस में देखो यार मैं दोबारा से ऊपर आ गया हूँ, यहाँ पर देखो बॉडी सेंटर में यहाँ पर एटम होगा हमारे पास जो इसी प्लेन पे लाई करेगा, ठीक है, कोई भी एक्स्ट्रा प्लेन की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर ये वन वन जीरो प्लेन सी है, ठीक है। हमारी इसकी नोटेशन चेंज होगी क्योंकि ये वाला प्लेन एक्स्ट्रा है इसकी वजह से, ठीक है। वैसे miller indices निकालेंगे हमने जैसे अभी FCC के लिए निकाले थे, ओके, सेम तरीका है। अभी थर्ड केस की बात करते हैं यार, देखो अब इसमें क्या होगा, हमारा ये वाला प्लेन तो पहले से ही है, ठीक है, ये वाला प्लेन जो है, ये वाला प्लेन, ये मैं जो शेड कर रहा हूँ, ये वाला प्लेन हमारा पहले से था, किसकी वजह से, सिंपल क्यूबिक की वजह से जो हम लेते हैं, ये हमारा वन वन है बेसिकली, ठीक है, इसकी रिप्रेजेंटेशन है वन वन वन, ठीक है, जो हम पहले सिंपल क्यूबिक में भी लिया है, लेकिन बॉडी सेंटर की वजह से हमारा ये वाला एटम, ये वाला प्लेन एक्स्ट्रा आएगा, ठीक है, ये वाला प्लेन एक्स्ट्रा है हमारा, ठीक है। और अब यहाँ पर ये जो डिस्टेंस है इंटरप्लेनर, ये हाफ हो गया, ठीक है, क्योंकि अगर ये नहीं होता हमारा बॉडी पे एटम तो हमारा एक प्लेन ये वाला होता और दूसरा ये वाला प्लेन होता है इसके बाद, ठीक है। और जो हमारे इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो इसका हाफ है, ठीक है, ये वाला हाफ हाफ है उन, उनके उसके कंपैरिजन में, चीज़ समझ में आ रही है। तो इसी वजह से ये टू टू planes हो गए हमारे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वाले planes क्लियर हो गए होंगे कि ये क्यों हो रहे हैं और इनकी नोटेशन क्यों चेंज हो रही है, ठीक है। अभी यार कहने को तो हम इसको 100 प्लेन तो कह सकते हैं, अगर मैं FCC की बात करूं जो मैंने यहाँ पे पहले डिस्कस किया था, इसको 100 कह सकते हैं, ऐसे ऐसा कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हमारी इन्फॉर्मेशन लॉस हो रही है, ठीक है। अगर मैं सिंपल क्यूबिक लैटिस की बात करूं तो ये वाला ठीक है 100 है, बिल्कुल सही बात है, इसका डिस्टेंस ए है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन अगर मैं एक FCC कहूँ तो उसमें हमारी इस प्लेन की इंफॉर्मेशन लॉस्ट हो रही है, ऐसे ही सभी केसेस के लिए, ठीक है, क्योंकि यार हम सभी planes की बात करेंगे तो इंटरप्लेनर स्पेसिंग उसके अंदर साथ में अपने आप आएगी, चीज़ समझ में आ रही है। और हम miller indices को within a unit cell define करते हैं तो हमें वो चीज़ देखनी पड़ेगी, क्योंकि अगर मैं 100 से रिप्रेजेंट करूंगा तो हमारा ये वाला प्लेन तो कभी भी नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि 100 के कोरस्पॉन्डिंग जो डिस्टेंस आएगा वो ए आएगा, तो डायरेक्टली मेरा ये वाला प्लेन आ जाएगा और इस यूनिट सेल के कोरस्पॉन्डिंग जो ये वाला प्लेन है ये मिस आउट हो जाएगा। चीज़ समझ में आ रही है।
तो उम्मीद करता हूँ यार आपको ये miller indices का कंसेप्ट सारा समझ में आ गया होगा, ठीक है। और यार इसके जितने भी क्वेश्चंस होंगे ना यार सारे के सारे इंटरसेप्ट निकाल के इजीली हो जाएंगे, ठीक है। मैं प्रैक्टिस नहीं करा रहा हूँ यहाँ पर, आगे कभी देखेंगे अगर टाइम मिलेगा तो कराएंगे, लेकिन मैं यहाँ पर अभी नहीं करा रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि यार इसमें देखो कुछ है नहीं कि हमने जस्ट इंटरसेप्ट निकालना है, फिर डिवाइडेड डिवाइड कर देना है उसको लेंथ लैटिस पैरामीटर से, फिर उसका रेसिप्रोकल लेना है, बस हमें ये करना है। किसी भी टाइप का लैटिस आए, कोई भी प्लेन आए, डजेंट मैटर, ठीक है। क्योंकि हो सकता है यार कोई भी प्लेन कनेक्ट कर देगा तुम्हारा FCC में यार कोई भी एटम आपस में कनेक्ट कर देगा और वो बोल देगा उसका प्लेन निकालो, तुम्हारे पास हेक्सागन लैटिस आ जाएगा, ठीक है। वैसे बीएससी में हम जनरली बात नहीं करते हैं हेक्सागन लैटिस की, लेकिन अगर हेक्सागन प्लेन का दे दिया कि हमारे पास एक हेक्सागन लैटिस है जो थ्री में होता है हेक्सागन लैटिस, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, उसका यार कोई भी प्लेन तुम्हें दे दिया तुम्हें उसके कोरस्पॉन्डिंग miller indices निकालने हैं। तुम प्रैक्टिस कर सकते हो वाली प्रॉब्लम, अगर ना हो तो बता देना, ठीक है। इंस्टा पे कनेक्ट कर लेना मेरे साथ या कमेंट में बता देना, मैं आंसर कर दूंगा कि मतलब कैसे करते हैं उस चीज़ को, अगर तुम्हें दिक्कत आ रही हो तो, अगर तुम्हें प्रैक्टिस करना हो तो तब की बात है, अगर नहीं करना है तो भाई मौज लो, ठीक है। तो इस वीडियो को यार यहीं पे खत्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम डेंसिटीज देखेंगे, ठीक है। एक हमारी एटॉमिक डेंसिटी होती है, फिर हमारी एक प्लेनर डेंसिटी होती है, हम वो चीज़ें देखेंगे। ओके, तो इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट कर सकते हो, वीडियो को यार लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय, सी यू.